नया साल, नया धमाका। धनु_राशि वाले जातक अगले 24 घंटे जान हथेली पर आने वाली है, रहें सावधान। नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Dhanu Ki Duniya में। आने वाले 24 घंटे बेहद खास है धनु_राशि वाले जातकों के लिए। क्या परिवर्तन, क्या बदलाव इन 24 घंटों में आपको देखने को मिलेगा, इन सारी बातों के बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे, जानेंगे हम लोग। तो चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की और जानते हैं ये 24 घंटे कैसे रहेंगे आपके लिए। वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी दोस्तों से, भाई बंधुओं से, मित्रों से, माताओं से, बहनों से हाथ जोड़कर विनम्र निवेदन है कि इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे हमारे पहली बार आए हैं तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। सब्सक्राइब कर दिया है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की और जानते हैं ये 24 घंटे आपके जीवन के कैसे रहेंगे। दोस्तों जातकों को इन 24 घंटे में जो 24 घंटे का जो समय है, ये जो दिन है, समझदारी में किसी काम को करना जो है बेहतर रहेगा। कोई भी काम करिए तो समझदारी के साथ करिए, आपके लिए बढ़िया रहेगा। स्वास्थ्य में यदि कुछ समस्याएं चल रही थी तो आप उसे नज़रअंदाज बिल्कुल भी मत करिएगा। आपको कुछ महत्वपूर्ण चर्चा में भी सम्मिलित होने का मौका मिलने वाला है। आप कार्यक्षेत्र में लोगों का भरोसा जीतने में कामयाब रहेंगे। व्यापार के मामलों को गति मिलेगी और आपको किसी काम के लिए छोटी दूरी की यात्रा पर जाना पड़ सकता है, ऐसी संभावनाएं बनती हुई दिखाई दे रही हैं। इस लिहाज से जो देखें तो 24 घंटे जो है आपका बहुत ही बढ़िया रहने वाला है। ये 24 घंटे जो हैं मेहनत से काम करने के लिए रहने वाले हैं। कार्यक्षेत्र में आप अधिकारियों से किसी बात को लेकर उलझ सकते हैं, वह बात भी गलत होगी, ऐसा मत करिएगा। हमारी यही सलाह रहेगी, किसी से ना उलझे, किसी बाहरी व्यक्ति के मामले में हस्तक्षेप ना करें और अपने खर्चों के लेन देन पर पूरा ध्यान दें, पूरा भरोसा रखें, यानी कि फिजूल खर्ची आपको नहीं करनी है, नहीं तो आय कम होगी और आप व्यय अधिक कर देंगे। आप अपनी मेहनत और लगन से वरिष्ठ सदस्यों से प्रशंसा पा सकते हैं, उनसे खुशी पा सकते हैं। जातकों के लिए उन्नति दिलाने वाला रहने वाला है ये 24 घंटे। विद्यार्थियों को अपनी किसी परीक्षा के परिणामों में आने से, कोई रिजल्ट आने से मन प्रसन्न रहेगा और आपकी कला और कौशल में भी सुधार आएगा। उस लिहाज से ये बढ़िया रहेगा 24 घंटा। आपको अपने किसी मित्र से कोई शुभ सूचना सुनने को भी मिल सकती है। आपकी किसी मित्र से, पुराने मित्र से लंबे समय बाद मुलाकात होगी। किसी पुराने मित्र से आप मुलाकात इन 24 घंटों में कर सकते हैं, उस लिहाज से भी ये बढ़िया रहेगा 24 घंटा। आर्थिक मामलों में आप थोड़ा सा सावधान रहें, थोड़ी सी सावधानी बरतें, नहीं तो कोई आपको धोखा दे सकता है।
जातकों के लिए जल्दबाजी में किसी निर्णय को लेने से इन 24 घंटों में बचना चाहिए। कोई भी निर्णय आप जल्दबाजी में न लें। आपको किसी नए काम को करने के प्रयास तेज होंगे। आप जो है व्यक्तित्व के प्रति, अपने व्यक्तित्व के प्रति सजगता बनाए रखेंगे इन तीन, इन 24 घंटों में। परिवार में आप किसी नए मेहमान के आने से माहौल खुशनुमा महसूस करेंगे, खुशनुमा माहौल रहने वाला है। आप अपनों को आदर और सम्मान दें और कार्यक्षेत्र में आप जो है अधिकारियों की किसी गलत बात पर हाँ में हाँ ना मिलाएं। जातकों के लिए ये जो 24 घंटे हैं कई जगहों पे देखें तो सामान्य रहेंगे, कुछ जातकों के लिए सामान्य रहने वाले हैं। आपको सामाजिक कार्य क्षेत्र में भाग लेने का मौका भी इन 24 घंटों में मिलने वाला है। आपको भाई बहनों से चल रही अनबन में माफ़ी मांगनी चाहिए। आपकी किसी पुरानी रुकी हुई योजना को आप फिर से शुरू कर सकते हैं। आपको किसी विदेश में रह रहे परिजन से कोई शुभ सूचना सुनने को मिल सकती है। इन 24 घंटों में वरिष्ठ सदस्यों से पूरी सक्रियता बनाए रखेंगे तो ज़्यादा बेहतर आपके लिए रहेगा, बढ़िया रहेगा आपके लिए। ये जो 24 घंटे हैं जातकों के लिए धन संबंधित रिश्तों में मजबूती लेकर आएगा। उस मामले में यानी कि धन संबंधित मामलों में बढ़िया रहेगा। घर परिवार में किसी परिवार के सदस्यों से विवाह प्रस्ताव पर मुहर लगने से घर का वातावरण खुशनुमा रहेगा और परिजनों का आना जाना लगा रहेगा। आपको धन धान्य में वृद्धि होगी और आप लाभ के अवसरों को हाथ से जाने नहीं देंगे। लेकिन आपको अपनी भावनाओं पर नियंत्रण रखना चाहिए, कंट्रोल रखना चाहिए। इन 24 घंटों में कोई नई उपलब्धियां मिलने से मन प्रसन्न भी रहेगा। बैंकिंग क्षेत्रों में कार्यरत लोगों को बचत की योजनाओं पर पूरा ध्यान लगाना चाहिए। आपको कुछ संवेदनशील मामलों में सावधान रहना होगा। पारिवारिक सदस्यों से यदि कुछ अनबन चल रही थी तो आज दूर होती हुई इन 24 घंटों में दूर होती हुई दिखाई दे रही है। गृहस्थ जीवन जी रहे लोगों में किसी भी बाहरी व्यक्ति के कारण समस्या हो सकती है। किसी बाहरी व्यक्ति को अपने गृहस्थ जीवन में इंटरफेयर ना करने दे तो बेहतर रहेगा। जातकों को कानूनी मामलों में सावधान रहने की सलाह दी जाती है। इन 24 घंटों में कानूनी मामलों में सतर्क रहें, सावधान रहें। जो लोग विदेश जाने की योजना बना रहे थे उन्हें कोई शुभ सूचना सुनने को मिलती हुई इन 24 घंटों में दिखाई दे रही है। आप जो है परिवार में किसी सदस्य से किए हुए वादे को पूरा करें, नहीं तो आप, आप वह जो है आपसे नाराज़ हो सकता है। आपके अंदर त्याग और सहयोग की भावना बढ़ेगी और रिश्तों में बेहतर बनाने की पूरी कोशिश आप करेंगे, रिश्तों को मजबूत करने की पूरी कोशिश करेंगे। जातकों को एक से अधिक स्रोतों से आय की प्राप्ति होती हुई दिखाई दे रही है। आय आएगा एक से अधिक स्रोतों से। आप अपने व्यापार के कामों में जो है सामंजस्य बनाए रखेंगे, बढ़िया रहेगा व्यापार के मामलों में, तभी आप कोई बड़ी सफलता अर्जित कर सकेंगे। आप घर परिवार में सबको साथ लेकर चलने की पूरी कोशिश करेंगे। कार्यक्षेत्र में यदि कुछ अवरोध आपको परेशान कर रहे थे तो वह भी दूर होते हुए दिखाई दे रहे हैं। 24 घंटों में वे दूर हो जाएंगे। आपको लंबे समय से रुके हुए योजनाओं की जो है आप फिर से शुरुआत कर सकते हैं। इस मामले में बढ़िया रहेगा ये समय। तो रुके हुए योजनाएं शुरू होंगे फिर से, जो काम ठप पड़ गए थे उसको आप स्टार्ट कर सकते हैं। जातकों को जो है सकारात्मक परिणाम कई जगहों पर इन 24 घंटों में मिलेंगे, शुभ परिणाम मिलेंगे। आपको लाभ के एक भी अवसर को हाथ से जाने नहीं देना है और कार्यक्षेत्र में अपनी जिम्मेदारियां बढ़ने से आप थोड़ा परेशान भी होते हुए दिखाई दे रहे हैं। कार्यक्षेत्र में आपकी जिम्मेदारियां बढ़ेंगी, कुछ ज़्यादा वर्क आपको मिलेगा जो आपको थोड़ा सा परेशान भी कर सकता है। जूनियर की मदद से आप उन्हें समय रहते पूरा कर पाएंगे। उस आ, कोई भी काम अगर आपको दिया जाता है उसको आप कुछ नए लोगों से मेलजोल बढ़ाने में कामयाब भी इन 24 घंटों में रहने वाले हैं। ये 24 घंटे भाग्य के दृष्टिकोण से उत्तम रहने वाला है। आपको यदि किसी काम को लेकर कोई समस्या चल रही थी तो वह भी दूर होती हुई दिखाई दे रही है। कोई समस्या दूर हो जाएगी, बड़ी समस्या के दूर होने के चांसेस दिखाई दे रहे हैं। अपने धन का जो है कुछ हिस्सा दान पुण्य के कामों में भी आप लगाते हुए दिख रहे हैं। कारोबार कर रहे हैं लोगों को तेज़ी देखने को मिलेगी, कारोबार में तेज़ी मिलेगी, आपको अपने मित्रों का पूरा साथ मिलेगा और आप अपने साथ किसी पार्टी को, को जो है करने की योजना भी बना सकते हैं। जातकों के लिए ये जो समय है, ये जो 24 घंटे का समय है, उत्तम रूप से फलदायक रहेगा। कई जगहों पे आपको किसी सकारात्मक योजना में ध्यान लगाना आपके लिए बेहतर रहेगा। विद्यार्थियों को अपनी पढ़ाई का पूरा फोकस बनाए रखना होगा, तभी वह प्रतियोगिता में सफलता हासिल कर सकेंगे। और अब वरिष्ठ सदस्यों की बात का पूरा मान रखना होगा, नहीं तो वह आपसे नाराज़ हो सकते हैं, आपसे दुखी हो सकते हैं, आपसे परेशान हो सकते हैं। इस मामले इससे ऐसा कोई काम नहीं करिएगा जिससे उनको आपत्ति हो। आ, मतलब आपके जो वरिष्ठ लोग हैं आपके घर में या फिर आसपास में, आपके ऑफिस में कहीं भी, तो उनकी भावनाओं को जो है ठेस मत पहुंचाइएगा। ऐसा देखिएगा कि उनको बातों को, आपकी बातें उनकी बुरी बुरी ना लगे आपकी बात, इसका विशेष ख्याल रखिएगा। दोस्तों, आप दिमाग से थोड़ा परेशान रह सकते हैं। इन 24 घंटों में अपनी सेहत को लेकर थोड़ा सा अलर्ट रहें, थोड़ा सा सावधान रहें। ऑफिस के जो काम हैं आपको जब ज़बरदस्ती ट्रेवल करवा सकते हैं, ज़बरदस्ती दौड़ा सकता है ऑफिस का काम। विद्यार्थियों के लिए कठिनाइयों भरा रहेगा ये 24 घंटा। परिवार में किसी की हेल्थ को लेकर आप थोड़ा सा टेंशन में रह सकते हैं, थोड़ी परेशानी में रह सकते हैं। तो दोस्तों यही था आने वाले 24 घंटे आपके जीवन के कैसे रहेंगे, इस वीडियो में हम लोगों ने जाना। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सब्सक्राइब कर दिया है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो मिलते हैं आप सभी से एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए खुश रहें, मुस्कुराते रहें, आसपास सफाई रखें, घर वालों का ख्याल रखें, साथ ही साथ अपना भी ख्याल रखें। ये 24 घंटे मंगलमय बीते, शुभ साबित हो, अच्छा रहे, यही कामना करते हैं। जय श्री राधे, जय भोलेनाथ, हर हर महादेव, बम बम भोले।